हाँ हेलो है हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज देखिए preparation of aldehyde. Aldehyde ketones carboxylic acid बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्लास ट्वेल्व के लिए, और इसमें Aldehyde का प्रिपरेशन आपको हम बता रहे हैं। पिछले क्लास में हमने और बताया है, आज के क्लास में हम मैं स्टार्ट करता हूँ इटार्ड रिएक्शन से। इटार्ड रिएक्शन जिसमें टॉलवीन से बेंजल्डिहाइड बनता है और इसमें जो रिएजेंट होता है क्रोमाइल क्लोराइड, कार्बन डाइसल्फाइड और एच थ्री ओ प्लस, यानी इस क्रोमाइल क्लोराइड के प्रेजेंस में और बाकी carbon disulphide H three O plus के प्रेजेंस में ये बन जाता है बेंजल्डिहाइड, जो जिसे इटार्ड रिएक्शन के नाम से जाना जाता है। अब आइए use of chromic oxide, use of chromic oxide. मेरे प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ देखिए, टॉलविन से बेंजल्डिहाइड इटार्ड रिएक्शन के द्वारा भी बनाया जा सकता है, और टॉलविन से बेंजल्डिहाइड ये है क्रोमिक ऑक्साइड के द्वारा बनाया जाता है। क्रोमिक ऑक्साइड मतलब सी आर ओ थ्री, तो सी आर ओ थ्री ले लिया और ये एसिटिक एनहाइड्राइड है, इस टेम्परेचर पे ये बन जाएगा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, और इसमें S three O S three O plus डाल दीजिए, बेंजल्डिहाइड बनेगा। यानी ये तीनों रिएजेंट एक साथ टॉलविन के साथ ये डाल दीजिए सी आर ओ थ्री और एसिटिक एनहाइड्राइड, और ये हो गया S three O plus benzaldehyde बन जाएगा। तो ये बेंजल्डिहाइड का प्रिपरेशन हम लोग कर रहे हैं। एक और देखिए, केवल टॉलविन से बेंजल्डिहाइड आप देखिए, तो टॉलविन से बेंजल्डिहाइड दो तरीका आपने देख लिया। तीसरा तरीका है by side chain chlorination followed by hydrolysis. Chlorination ये टॉलविन है, टॉलविन में हैलोजिनेशन, क्लोरिनेशन सनलाइट के प्रेजेंस में ये बन गया बेंजल क्लोराइड डाइक्लोराइड, और एच टू ओ के प्रेजेंस में बन गया बेंजल्डिहाइड बन गया। हम डायरेक्ट टॉलविन से बेंजाइल क्लोराइड भी बना सकते हैं ऐसे भी, और बेंजल्डिहाइड। तो ये टॉलविन से तीन आप तरह के आप बेंजल्डिहाइड बना सकते हैं। तीन मतलब बनाने का मेथड हो गया टॉलविन से बेंजल्डिहाइड, एक क्लोरिनेशन के द्वारा, और इसके पहले आपने टॉलविन से बेंजल्डिहाइड और भी है। देखिए हम यहाँ पर एक जगह लिख दिए हुए हैं, टॉलविन से क्रोमाइल क्लोराइड के प्रेजेंस में बेंजल्डिहाइड, टॉलुइन से क्रोमिक ऑक्साइड के प्रेजेंस में बेंजल्डिहाइड बन गया। टॉलुइन से हेलोजिनेशन क्लोरिनेशन के साथ बेंजल्डिहाइड बन गया। तो ये टॉलुइन से बेंजल्डिहाइड बनाने का तरीका मेरे प्यारे बच्चों ये तीन है। एक ये देखा आपने, दूसरा ये देखा, तीसरा ये देखा। क्रोमाइल क्लोराइड, क्रोमिक ऑक्साइड और क्लोरिनेशन। अब बेंजीन से बेंजल्डिहाइड बनाइए, बनाइए, अरे बनाओ ना, बनाओ। तो ये बेंजीन है और C O S C L anhydrous C L C L three के प्रेजेंस में ये बन गया बेंजल्डिहाइड। इस रिएक्शन को कहते हैं Gattermann Koch reaction, Gattermann Koch reaction. तो चलिए आज की क्लास हम यहीं समाप्त करेंगे, फिर अगले क्लास में इससे आगे कंटिन्यू हम करेंगे। ओके बाय, तब तक के लिए धन्यवाद। याद रखिएगा, मेरा नाम Ravi Ranjan है, मैं CHEMISTRY का टीचर हूँ और आपको क्लास एलेवेंथ का नोट्स चाहिए, क्लास ट्वेल्व का नोट्स चाहिए, बिल्कुल काफ़ी कम पैसे में आपको नोट्स अवेलेबल करा दिया जाएगा और लेक्चर चाहिए वो भी काफ़ी कम पैसे में हो जाएगा। तो क्लास इलेवन का नोट्स सपोज आपको चाहिए तो जिसमें चौदह चैप्टर है, चौदह चैप्टर, तो एक चैप्टर हंड्रेड रुपीज का होगा, तो चौदह चैप्टर फोर्टीन हंड्रेड का पूरे CHEMISTRY का नोट्स आपको अवेलेबल में हो जाएगा। इस तरह से क्लास ट्वेल्व का भी ऐसे ही है, सिक्सटीन चैप्टर है, सिक्सटीन हंड्रेड। चलिए बेटा, ओके बाय, आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।